देखिए मेडिकल कौन कौन से पॉइंट्स हैं, क्या Carrying Angle है, क्या नहीं है, शोल्डर ड्रॉप, लंग्स में क्या चेक होता है, ऐसे बहुत सारे पॉइंट्स हैं, प्राइवेट पार्ट में क्या चेक होता है, इस तरह के पॉइंट्स को लेकर एक वीडियो के लिए बहुत सारे कैंडिडेट्स के मैसेजेज आ रहे थे कि क्या चेक होता है, कैसे चेक होता है। तो अब देखिए मेडिकल गाइडलाइन में हम बात करें कि जनरल एग्जामिनेशन। तो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Gayatri Official में आपका। और इस वीडियो में हम आपके मेडिकल से रिलेटेड जो डाउट्स हैं उनको दूर करने की कोशिश करेंगे। जनरल एग्जामिनेशन के ऊपरी तौर पर बॉडी में क्या देखा जाता है, अब ऊपरी तौर पर ही नहीं, वो तो अंदरूनी तौर पर भी हो जाता है जनरल एग्जामिनेशन। उससे पहले देखिए मेडिकल यदि हम बात करें अभी तो सीपीओ सब इंस्पेक्टर और SSC GD हमारे मेडिकल अभी आने वाले हैं। इसके साथ ही एसएसबी के भी अभी मेडिकल होने हैं। सीएपीएफ सेपरेट रिक्रूटमेंट्स की बात करें तो एसएसबी TRADESMAN। तो यहां पर देखिए कि जनरल एग्जामिनेशन मेडिकल गाइडलाइन क्या कहती है। General examination, while examining the candidate he she principal points which need careful attention are as under. कुछ प्रिंसिपल पॉइंट्स क्या है, मुख्य रूप से क्या चेक होता है उसके बारे में बात करेंगे। तो देखिए सबसे पहले तो आप जहां जा रहे हैं वहां पर एक फिजिकल टफनेस के साथ ही एक मेंटल टफनेस की भी जरूरत होती है। यूनिफॉर्म आप पहन रहे हैं, चाहे आप कमांडर लेवल पे भर्ती हो रहे हैं या आप एक एंट्री लेवल पे हो रहे हैं भर्ती, पैनिक, डिप्रेशन, स्ट्रेस, ये शेम, एंजाइटी, इस तरह के फोबिया, ये सब चीजें जो है वो आपका कोई हिस्ट्री उसका नहीं रहा होना चाहिए। जब डिक्लेरेशन फॉर्म आपसे भरवाया जाता है उस समय भी, भी आपको इसकी जानकारी देनी होती है। क्या कभी आपने काउंसलिंग लिया है या आपने कोई मेडिकेशन इस तरीके का लिया है या साइकेट्रिस्ट का आपने कोई ट्रीटमेंट आपका हुआ है, ऐसा कुछ है और आपने यस कर दिया वहां पर, तो ये समझिए कि आप प्रॉब्लम में पड़ गए। The candidate should be sufficiently intelligent and of sound mental health. कई बार हेजिटेशन कट, जो यहाँ पर कट लगे रहते हैं बाएं हाथ पे, दाहिने हाथ से आप लिखते हैं और बाएं हाथ पे आपके तीन चार पांच एक कट है तो भी प्रॉब्लम हो जाता है। कैसे कट लगा, आपने एक्सेप्ट कर लिया कि मैंने खुद से लगाया है, प्रॉब्लम में पड़ गए, तो एक्सेप्ट नहीं करना है। Hearing should be good and that there is no obvious sign of ear, nose and throat disease. कान, नाक और गले का किसी भी तरह का कोई डिजीज आपका नहीं होना चाहिए। कान की सफाई के लिए आपके एडमिट कार्ड में ही लिखा रहता है। कई बार कैंडिडेट्स गलती कर बैठते हैं, कान की सफाई भी नहीं करवा के जाते। हमारे पास भी आते हैं ऐसी स्थिति में, तो हम तो देखिए साफ करते हैं, लेकिन कभी-कभी ये भी होता है कि कान में वैक्स इस कदर जमा रहता है कि वो साफ नहीं हो पाता, तो उस स्थिति में आप सिर्फ वैक्स की वजह से आप बाहर हो जाएंगे। सात से दस दिन का उसमें टाइम लगता है, आपको ड्रॉप यूज करना होता है। तो ऐसी गलती नहीं करना, कान की सफाई करवा लेना है, नाक, कान, गला। अब गले में क्या हो सकता है, टॉन्सिल यदि बहुत ज्यादा है तो वो भी प्रॉब्लम हो सकती है। जीभ का मूवमेंट आपका प्रॉपर है या नहीं है, वो टंग टाइट का इशू है। अब इसमें और कुछ सामने आ सकता है, blood clotting in ear canal, यदि ऐसा इशू है तो भी पॉइंट बन सकता है। हियरिंग आपका है या नहीं है, अब हियरिंग कैसे वहां पे चेक होता है, वो सब चीजें। कान के पर्दे में सफेद दाग होता है कुछ कैंडिडेट्स को, तो सफेद दाग का कोई इशू नहीं होता है, वो फिट हो जाता है। कान का पर्दा आपका सही होना चाहिए। तीसरे पॉइंट पर हम आते हैं, वो है आपकी आंखें, विजन, आंखों का मूवमेंट आपका, टॉसिस, टेरिजियम, इस तरह के जो इसमें पॉइंट्स बनते हैं वो। आप एक कॉमन मिस्टेक करते हैं, जब पेन को आपके सामने किया जाता है और आप गर्दन घुमा लेते हैं, आपको स्क्विंट का पॉइंट बना दिया जाता है। हालांकि वो पॉइंट री मेडिकल में टूट जाता है, लेकिन कोशिश आपको करनी है कि आपको री मेडिकल ना मिले, आप पहली बार में फिट हो जाए। अब विजन क्या होना चाहिए आपका, six by six master hand, आपका राइट हैंड है तो right eye six by six होनी चाहिए, दूसरी आपकी सिक्स बाई नाइन भी चल जाएगी। ये SSC GD और सीपीओ की हम बात कर रहे हैं। यदि ड्राइवर भर्ती की बात करें तो दोनों आंखें सिक्स बाई सिक्स होनी चाहिए। कलर परसेप्शन ड्राइवर में आपका सीपी टू होना चाहिए और दूसरे जो रिक्रूटमेंट है उनमें सीपी थ्री होना चाहिए। अब थ्री में कौन सी बुक है, टू में कौन सी बुक है, बुक एक ही है सभी में। आपका रेस्पॉन्स टाइम क्या है, आप प्लेट को देखते ही तुरंत रिप्लाई कर देते हैं, या आपने 26 को 28 पढ़ दिया और 73 को आपने 23 पढ़ दिया, तो उस स्थिति में भी आप सीपी थ्री कर दिए जाते हैं। तो फोर भी किया जा सकता है, पहले से प्रैक्टिस रखना है उसका। His her vision with either eye should be up to required standard। तो रिक्वायर्ड स्टैंडर्ड यहाँ पर अलग-अलग है कि ड्राइवर के लिए दोनों आंखें सिक्स बाई सिक्स होनी चाहिए। His her eye should be bright, clear with no obvious squint or abnormality disease. Movement of eyeball should be full and free in all directions. ये प्रैक्टिस आपको करने के लिए बताया जाता है कई बार, वो इसीलिए बताया जाता है। Speech should be without impediment, that is no stammering, हकलाहट नहीं होना चाहिए। हालांकि अब हकलाहट भी नॉर्मल है तो उसके बारे में भी आगे बताया गया है मेडिकल गाइडलाइन में कि कितने सेंटेंस के बाद आप हकला रहे हैं, कुछ इस तरह की सिचुएशंस वहां दी गई हैं, उसमें आप फिट हो जाते हैं। लेकिन हकलाहट है तो आपको किसी स्पीच थेरेपिस्ट से आपको कंसल्ट आपको करना चाहिए।
अब एक देखिए, perceptible and visible glandular swelling anywhere in the, लेकिन इसमें भी एक चीज आपको बता दूं कि जो ओनली फैट क्लोटिंग है उसमें आप फिट हो जाएंगे। गायनेकोमेस्टिया भी इसी कैटेगरी में आ जाता है। यहां देख रहे हैं आपके, देखिए ये इस तरह का, तो यदि ऐसी गांठें आपकी बॉडी में हैं कहीं तो उसमें आपको परेशानी हो जाएगी, उसका समय रहते ट्रीटमेंट करवा लीजिए। गायनेकोमेस्टिया क्या है, ये गायनेकोमेस्टिया है, ये सर्जरी हो गई, सर्जरी का ड्यूरेशन है हर पॉइंट का, लेकिन आपकी सर्जरी अच्छे से हो गई तो आप ये भी कह सकते हैं कि ड्यूरेशन पुराना बता सकते हैं। तो should not have perceptible and visible glandular swelling anywhere in the body, नहीं होना चाहिए। ये जो जनरल इंस्पेक्शन है बॉडी का उसके बारे में बात की जा रही है। अब देखिए चेस्ट के बारे में बताया गया है कि chest should be well formed, कि पिजन चेस्ट, कई बार क्या होता है कि दुबला पतला होता है कैंडिडेट, उनको पिजन चेस्ट का पॉइंट बन जाता है। कितना होना चाहिए आपका, तो 80 होना चाहिए, और जो छूट दी गई है जिन कैटेगरीज को उनके अलावा, और 5 सेंटीमीटर का मिनिमम एक्सपेंशन इसमें होना चाहिए। अब 5 सेंटीमीटर से कम एक्सपेंशन है तो आप फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट में बाहर हो जाएंगे, मेडिकल तक पहुंचेंगे नहीं। क्या मेडिकल में चेस्ट दोबारा से चेक किया जाता है? चेस्ट का एक्सरे भी किया जाता है। और दूसरी बात आपको बता दूं कि यदि आपका नहीं फुलावट हो रही है 5 सेंटीमीटर की तो आपको मेडिकल के टाइम पर भी बाहर किया जा सकता है। Chest should expand for at least 5 centimeters with ease and that heart and lungs are sound. अब हार्ट का क्या डायग्नोसिस होता है? हार्ट का ईसीजी किया जाता है। ईसीजी कुछ सेंटर्स पे नहीं भी किया जाता, लेकिन जनरली देखा है हमने कि किया जाता है। अब देखिए limbs and hands and feet should be well formed and fully developed. तो यहां पर knock knee, carrying angle, bow legs, hyper extension of elbow, genu recurvatum, इस तरह के जो पॉइंट्स होते हैं वो इस कैटेगरी में आते हैं। अब नॉर्मल कौन सा है, बो लेग्स कौन सा है, गैप ज्यादा भी नहीं होना चाहिए, गैप कम भी नहीं होना चाहिए, पूरी तरीके से नी चिपक रहा है तो भी आप अनफिट हैं, और बहुत ज्यादा गैप है तो भी आप अनफिट हैं। तो ये परफेक्ट है। अब इस परफेक्ट को रखना आपके हाथ में है। यदि आपको है प्रॉब्लम तो आप एक्सरसाइज करके आप ठीक हो जाएंगे। कि जितना आप करेंगे उतना आपके ऊपर है। Should not have any obvious old malunited fracture of bones. आपका किसी तरह का कोई बोन का सर्जरी हुआ है, फ्रैक्चर हो गया था, उसके बाद सर्जरी हुआ, उस स्थिति में आपको री मेडिकल मिलता है। ये सब रूल आउट करने के लिए कि वो बोन का फ्रैक्चर आपका सही से जुड़ा या नहीं जुड़ा, और उसके बाद कोई फॉरेन बॉडी तो नहीं है बॉडी में कि किसी तरह कोई स्क्रू, रॉड ये सब तो नहीं है। यदि ऐसा है तो भी आप अनफिट हैं। उससे बचने के लिए क्या है, उससे बचने के लिए होता है कि सर्जरी जो है उसको आप सर्जरी नहीं बता के उसको आप चोट बता दें तो आसानी हो जाती है आपकी थोड़ी सी। There should be free and perfect movement of all the joints. Movement के लिए आपको इस तरीके से हाथों को ऊपर नीचे करने के लिए ये सब कहा जाता है, ये चेक किया जाता है आपका, तो वो स्थिति आपकी परफेक्ट होनी चाहिए। हैमर टोज, हेलॉक्स वल्गस, और देखिए कुछ टोज से रिलेटेड और भी इशू हैं। तो feet and toes should be well formed flat foot. ये देखिए फ्लैट फीट, ये फ्लैट फीट की स्थिति है और ये नॉर्मल फीट है। अब हाई आर्क फीट भी नहीं होना चाहिए कि जो आर्क है वो बहुत ज्यादा बन रहा है, उस स्थिति में भी आप अनफिट हो जाते हैं। कई बार आप क्या होता है कि दिखाने का आपका जो तरीका होता है मेडिकल अफसर को, वो भी आपको परेशानी में डाल देता है और यही सब चीजें आपको करेक्ट करवाने की कोशिश की जाती है। Should not have any congenital malformation और डिफेक्ट्स, कि जन्मजात किसी तरह का कोई विकृति नहीं होना चाहिए। कि शोल्डर ड्रॉप कई कैंडिडेट्स में होता है कि जो जिस हाथ से लिखते हैं उसी कंधे को दबाते हैं, तो वो प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। Should not be a traces of previous acute or chronic disease pointing to an impaired constitution, कि आपका बॉडी का जो बनावट है वो किसी तरह का कोई उसमें विकृति नहीं हो, वो पॉइंट नहीं होना चाहिए। एक हमारा दांत का इशू आता है कि डेंटल पॉइंट 14 होने चाहिए आपको कम से कम पास होने के लिए। अब जिसके 16 ऊपर 16 नीचे पूरे पूरे हैं उनके डेंटल पॉइंट कितने होते हैं, 22 होते हैं। कि ये देखिए किस तरीके से होते हैं। मोलर का 2 नंबर मिलता है एक मोलर का, तो 6 तो इनके हो गए, 7 8 9 10 11। ये जो दांत हमारे हैं उनको 4 भागों में बांटा गया है, उसमें से एक भाग आपको दिखाया है। ऊपर के जो दांत हैं आपके उससे डेंटल पॉइंट काउंट किया जाता है, वो नीचे वालों से प्रॉपर मैच होने चाहिए। उसके लिए अलग से प्रॉपर वीडियो बनाया हुआ है आपके लिए। तो 14 डेंटल पॉइंट होना चाहिए। He she should have no obvious disease of genito urinary tract. ये देखिए ये मेल के लिए है, ये फीमेल के लिए। इसमें कुछ पॉइंट्स होते हैं, जैसे मेल कैंडिडेट्स की हम बात करें तो हाइड्रोसिल वेरिकोसिल का एक बड़ा इशू है। टेस्टिस लूज है कोई दिक्कत नहीं है, लेफ्ट टेस्टिस आपका डाउन रहता है कोई प्रॉब्लम नहीं है, हाइड्रोसिल वेरिकोसिल एपिडिडिमल सिस्ट ये सब आपको नहीं होने चाहिए।
एनस से रिलेटेड यदि हम बात करें तो इसमें पाइल्स, फिस्टुला, फिशर ये सब आपको नहीं होना चाहिए, और है तो आप समय रहते उसका ट्रीटमेंट करवा लें। दूसरी, हमारे जो साथी रनिंग कर रहे हैं उनको ये बता दूं कि आप रनिंग करते समय सपोर्टर का यूज जरूर करें, क्योंकि आपको <clears throat> टेस्टिस में इशू हो सकता है यदि वो नहीं पहनते हैं तो। हर्निया, तो इंग्यूनल स्क्रोटल स्वेलिंग आपका नहीं होना चाहिए। मेडिकल गाइडलाइन में पेज नंबर कितना है वो भी आपको बता देंगे। Both the testis are in the scrotum. एक मेल कैंडिडेट्स के लिए हमारे बड़ा इशू होता है ये कि टेस्टिस जो है वो स्क्रोटम में है या नहीं, दोनों बिल्कुल टच करके चेक किया जाता है। कई बार डाउट रहता है आपको कि क्या पूरे कपड़े उतार के चेक किया जाएगा, बिल्कुल उतार के चेक किया जाएगा, लेकिन आपकी प्राइवेसी का भी पूरा ध्यान वहां रखा जाता है। तो ये जनरल एग्जामिनेशन हमने बॉडी का कवर किया। इसके अलावा पॉइंट टू पॉइंट भी आपको बताने की कोशिश करेंगे। कंप्लीट मेडिकल चेकअप की सुविधा हमारे सेंटर पर उपलब्ध है, उसके लिए आप स्क्रीन पर दिए नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। और कंप्लीट मेडिकल गाइडलाइन आपको चाहिए तो उसके लिए आपको व्हाट्सएप नंबर शेयर कर देते हैं, इस नंबर पर आप व्हाट्सएप मैसेज कर देना, कंप्लीट मेडिकल गाइडलाइन आपको मिल जाएगा। कोई पॉइंट आपका है, कभी आप अनफिट हो गए थे, इस बार फिर आप देख रहे हैं भर्ती, तो आप कुछ शेयर करना चाहते हैं तो वो भी यहाँ शेयर कर सकते हैं। कोई क्वेश्चन है आपका, बिल्कुल व्हाट्सएप मैसेज, कोई चार्ज नहीं है उसका, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है आपके लिए। आप चाहे जितने मैसेज करें आपको उतने रिप्लाई मिलेंगे। जय हिंद।